दोस्तों, आपने सांप की केचुली को तो देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि सांप अपनी केचुली को उतारता क्यूं है? तो दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि सांप ऐसा अपनी रक्षा करने के लिए करता है. क्योंकि अगर सांप की स्किन में कोई infection या बीमारी लग जाती है तो सांप अपनी स्किन के उपरी भाग को उतार देता है क्योंकि यहीं उपरी स्किन सांपों को बहुत सी बीमारियों और खतरनाक वायरस से बचाती है और साथ ही केचली उतारने के बाद सांप के स्किन की सफाई भी हो जाती है और इनकी नई स्किन काफी ज्यादा साफ और चमकदार होती है लेकिन दोस्तों सांपों के लिए केचली उतारना इतना भी आसान नहीं होता स्किन में खराबी होने पर सबसे पहले तो सांप एक सुनसान जगह पर चला जाता है और कई दिनों तक खाना पीना भी छोड़ देता है फिर वो अपने जबडे के पास पत्थर या किसी नुकीली चीज से रगड कर कट लगा लेता है जिसमें उसे काफी ज्यादा दर्द का भी सामना करना पड़ता है फिर कट लग जाने के बाद वो अपने आसपास की चीजों जैसे पेड़ पत्थर कांटे या फिर किसी चीज से अपने शरीर को रगड कर अपनी केचुली को निकाल लेता है